Hello everyone, welcome to NET JRF with Aditi. मैं अदिति आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आज के दिन। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि हायर एजुकेशन हमारे paper one UGC NET examination के लिए एक इंपॉर्टेंट यूनिट है और इस यूनिट से रिलेट करके आप लोगों के एग्जाम में काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। स्पेशली अगर मैं बात करूं तो आप लोगों के पोर्टल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं, नए नए जो डिजिटल initiatives लिए गए हैं उनसे रिलेटेड आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को उनका एकदम करेक्ट इंफॉर्मेशन सोर्स आपको बताने वाली हूं जहां से आप ये सारे पोर्टल्स प्रिपेयर कर सकते हो। और इसी क्लास के अंदर आपको 16 से ज्यादा डिजिटल initiatives मैं यहाँ पर आपको बताने वाली हूँ, जिससे आप लोगों के एग्जाम में काफी हेल्प आपकी हो जाएगी। सबसे पहले अगर मैं आप लोगों से ये पढ़ाना स्टार्ट करूं उससे पहले भी मुझे लगता है कि एक चीज डिस्कस करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हो 2014 से ही जब से मोदी जी आए हैं तब से हमारे देश के अंदर ये जो डिजिटल भारत है इसको लेकर बातचीत शुरू हो गई है। मेक इन इंडिया को लेकर इन्होंने बातचीत शुरू करी और तभी से हमारे देश के अंदर ये जो ई क्रांति है इसको लेकर भी बातें स्टार्ट हो गई। तो अगर ये सारी चीजें हम लोग जोड़ के देखें तो आप लोगों का जो डिजिटल एजुकेशन है या फिर हम लोग कह सकते हैं ICT का यूज जो है वो ज्यादा से ज्यादा मात्रा में बढ़ गया है। और क्योंकि इंटरनेट के यूजर्स हमारे देश में दिनों दिन बढ़ते जा रहे हैं तो उसी तरीके से ये जो नाइन पिलर्स डिजिटल इंडिया के मोदी जी ने बताए गए हैं उसके अकॉर्डिंग आपके पढ़ाई करने के तरीके में, पढ़ाई करवाने के तरीके में, इंफॉर्मेशंस को गैदर करने के तरीके में ये सारी चीजें जो है वो बदलती जा रही है, जो कि बहुत पहले ही अनाउंस कर दी गई थी। एक बहुत बड़े थ्योरिस्ट आए थे जिनका नाम था लुइस डेने, उन्होंने एजुकेशनल ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर बात करी थी और तीन पार्ट्स में उन्हें डिवाइड किया था, जैसे कि हार्डवेयर अप्रोच, सॉफ्टवेयर अप्रोच और सिस्टम अप्रोच। तो ये जो पूरा सिनेरियो है हमारे हायर एजुकेशन सिस्टम का या फिर स्कूल एजुकेशन सिस्टम का, ये पूरा का पूरा उसी पैटर्न को फॉलो करता हुआ चल रहा है। अगर आप सभी लोगों ने पढ़ा है तो सबको पता होगा कि डिजिटल इंडिया के नाइन इंपॉर्टेंट डिजिटल पिलर्स है जिनके ऊपर बात करते हैं, जिसमें IT के लेकर जॉब आ गई, ई क्रांति आ जाती है, इंफॉर्मेशन किस तरीके से लेके जाना है, ऐसे बहुत सारी चीजें आती है। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज उसमें आती है भारत नेट। ये जो भारत नेट है, थंबनेल पर भी आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने उसे यूज किया है। भारत नेट हमारी सरकार का, govt of india का एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव जिसमें ऑप्टिकल फाइबर टेक्नोलॉजी को यूज करके, यानी आप कह सकते हो जेन फोर जनरेशन को यूज करके यहाँ पर इंटरनेट घर घर पहुंचाने की बात की जा रही है। Internet from urban to rural area everywhere, जैसे इंटरनेट पहुंचेगा अपने आप शिक्षा पहुंचेगी। और nipun bharat या स्टार प्रोजेक्ट या फिर पीसा प्रोजेक्ट जैसी चीजें जो है वो मोदी जी यहाँ पर लेके आए, जिसके थ्रू वो हमारे देश की लिटरेसी रेट को जो है वो बढ़ाना चाहते हैं, स्पेशली डिजिटल लिटरेसी रेट जिसमें इंडिया बहुत पीछे आता है उसे बढ़ाना चाहते हैं। तो ये सारी की सारी चीजें जो है वो आप लोगों के एग्जाम में पूछी जाती है और हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग वेरी इंपॉर्टेंट है।
higher education का जो डिपार्टमेंट है, उस higher education department में क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ये सारी चीज़ों के लेकर एक बहुत स्पेशल वीडियो आप लोगों के लिए इस channel पर आने वाला है, तो उसके लिए तो आप वेट करिएगा। बट जहां तक मैं आप लोगों का सपोर्ट कर सकती हूँ तो वो टॉपिक है कि किस तरीके से मैं अपने सब्जेक्ट यानी कि कंप्यूटर्स को यहाँ पर रिलेट कर सकती हूँ। जो इंपॉर्टेंट पोर्टल वाला आप लोगों का एक topic, ICT in research, ICT in teaching, ICT as a subject, communication में ICT और साथ ही साथ ICT in higher education, ये पांच चीज़ों को क्लब करके इस वीडियो के अंदर सारा कंटेंट आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी। तो अगर आप लोगों ने channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे, लगा कि इंपॉर्टेंट है, इंफॉर्मेटिव है, तो लाइक करके कमेंट जरूर कर दीजिएगा। आइए मैं आपको एकदम एक्यूरेट और ऑथेंटिक सोर्स पर ही लेके जाऊंगी, कोई ऐसा नहीं है कि मैं आपको गूगल की डेफिनेशन यहाँ पर दिखाने वाली हूँ। जो मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा बच्चे आज के टाइम पे दिक्कत करते हैं, टीचर से ज्यादा भरोसा गूगल पे करते हैं, तो मैं आपको बोलूंगी गूगल पे भरोसा रखिए, बट करेक्ट सोर्स पढ़ना बहुत जरूरी है। सबसे पहली बात तो जैसे मैंने आपसे ये सारी बातें करी, आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि कहाँ से क्या पढ़ना है, कैसे करना है। तो आप मान के चलिए कि हमें दो पार्ट्स के अंदर ये पूरी जो चैप्टर है इसको पढ़ना है, that is ICT and education. इसको पहले एजुकेशनल टेक्नोलॉजी बोला जाता था, आज के ज़माने में इसको ICT बोला जाता है, information and communication technology in education. तो ये जो टर्म है आप लोगों का एजुकेशन टेक्नोलॉजी, आप देख सकते हैं कि इसको लेकर हमारे देश में दो डिपार्टमेंट्स काम कर रहे हैं। एक हमारा डिपार्टमेंट है CIET। CIET की फुल फॉर्म है central institute of educational technology. ये NCERT के द्वारा बनाया गया है और ये स्कूल एजुकेशन सिस्टम को लेकर सारे ट्रांसफॉर्मेशन पर बात करता है। और दूसरा है हमारा department of higher education, जो सारा का सारा बियॉन्ड स्कूल यानी कि कॉलेज लेवल या बियॉन्ड कॉलेज लेवल पर जो हमारे higher education जिसे हम बोलते हैं उसको लेकर इनिशिएटिव्स के ऊपर काम करता है, जिसमें आपके रिसर्च प्रोग्राम्स भी इंक्लूडेड होते हैं। जैसे आप सब लोगों ने न्यूज़ में सुना होगा, शोध चक्र करके एक नया इनिशिएटिव है आप लोगों के लिए लिया गया है, तो वो किससे रिलेटेड है, ये ना सिर्फ higher education but आप लोगों के रिसर्च एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो ये दो सोर्स है जहां से आपको सारी इंफॉर्मेशन गैदर करनी है। अब कैसे करनी है और क्या-क्या पढ़ना है, आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं जाने वाली हूँ CIET की ऑफिशियल वेबसाइट पर। जैसे मैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंचूंगी तो कुछ, कुछ इस तरीके का पोर्टल मेरे सामने आने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, central institute of educational technology, ये है इसकी फुल फॉर्म। और फुल फॉर्म को लेकर थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, क्योंकि फुल फॉर्म में कई बार एग्जाम के अंदर आप लोग गलती करके आते हो। एजुकेशनल का एजुकेशन कर दिया जाता है, बहुत बेसिक से मिस्टेक है बट मिस्टेक हो जाती है, तो करेक्ट फुल फॉर्म्स आपके पास में होना जरूरी है। उसके बाद में आप देखिएगा कि ये किसका प्रोजेक्ट है, तो डिजिटल इंडिया भारत नेट का ही ये प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट में हमको क्या पढ़ना है, देखो ये सारी की सारी चीजें अबाउट अस, होम वगैरह सब इसका आप पढ़ सकते हो। आप चाहो तो आप इसमें पार्टिसिपेट भी कर सकते हो, ठीक है ना, आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा के यहाँ पर सारी बातें कर सकते हो। बट आपको क्या करना है, देखिए मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि आप लोग इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे ना तो आप लोगों को इसकी नई नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, जैसे कि ICT initiatives for from NCERT, ये सारी चीजें आपको मिलती रहेंगी। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन और करेंगे तो आपके पास में आ जाएगा आप लोगों का सिलेबस। और इस सिलेबस में दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं आपको यहाँ पर बोलूंगी कि आपको मस्ट है पढ़ना। सबसे पहले ICT का इनिशिएटिव्स, कौन कौन से इनिशिएटिव्स है जो ICT ने लिए हैं। आपके पिछले साल यूजीसी NET examination के जो भी क्वेश्चन आए हैं वो इसी पेज से आपके सामने आए हैं। तो ये पेज आपको खोलना है और एक एक करके सारी चीजें समझनी है। ई पाठशाला क्या होती है, दीक्षा पोर्टल क्या होता है, निष्ठा क्या है, एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक करके जो एप्लीकेशन है वो क्या है, ICT करिकुलम का मतलब क्या है, एक्सेसिबिलिटी इन स्कूल करिकुलम का क्या मतलब है, साइबर सिक्योरिटी एंड सेफ्टी इसका क्या मतलब है, इनसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, ये सारा का सारा आपका सिलेबस है जो कि आपके ICT में भी पढ़ा जाता है, पूछा जाता है, higher education में भी आप लोग पढ़ते हो। तो ये सारी की सारी चीजें हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। ई पाठशाला के बारे में आपने सुना होगा। ई पाठशाला जो है वो मोदी जी का सबसे dedicated, one of the most dedicated projects में से उन्होंने लिया है। ई पाठशाला और कुछ नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट एक मोबाइल एप्लीकेशन है जिस पर बच्चा या स्कूल बच्चा जो है वो कोई भी पीडीएफ को, कोई भी किताब को रेफर कर सकता है। उसी तरीके से दीक्षा पोर्टल का हम लोग बात करें तो दीक्षा पोर्टल जो है ना, ये आप लोगों का एक ऐसा पोर्टल है जिस पर ई पाठशाला की भी सारे कंटेंट आ जाते हैं, निष्ठा के भी सारे कंटेंट आ जाते हैं। तो बेसिकली ये आप लोगों की वो मोबाइल एप्लीकेशन है, वो, वो पोर्टल है जिस पर ना सिर्फ स्टूडेंट बट टीचर भी अपने इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स को यहाँ पर डाल सकता है। अगर मैं आप लोगों से बोलूँ तो दीक्षा की एक इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म होती है क्या, तो बिल-, बिल्कुल जी, दीक्षा की भी अपने आप में एक फुल फॉर्म होती है। और वो क्या फुल फॉर्म होती है, digital infrastructure for knowledge sharing. ये फुल फॉर्म भी आप लोगों से पूछी जाती है। अगर आप इसके अबाउट में पढ़ोगे तो भी आप समझ जाओगे कि जो आप लोगों का national council of educational research and training that is NCERT है, उसने ये एक सेटअप ऑर्गेनाइजेशन किया, 1961 में आया था। Audio, video, image, document, interactive platform, ये सारी की सारी चीजें आपको देता है। इसी के अंदर कौन-कौन से इनिशिएटिव लिए गए हैं देख सकते हैं। ई पाठशाला है, स्वयं है, स्वयं प्रभा है, दोनों पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि M O O C massive open online courses एक इनिशिएटिव है आपका। निष्ठा जिसमें आते हैं आपके स्कूल एड, जितने भी स्कूल हेड्स हैं, टीचर्स हैं, उन सबकी होलिस्टिक एडवांसमेंट की बात करते हैं। बेसिकली जो आप लोगों का सी ई आई टी है ये और कुछ भी नहीं है, ये सी आई ई टी क्या है और कुछ भी नहीं है, किस तरीके से क्वालिटी एजुकेशन इंप्रूव किया जा रहा है या क्वालिटी एजुकेशन के थ्रू स्कूल एजुकेशन को इंप्रूव कर सकते हैं, उस पर बातें की गई है। और ये सारी की सारी चीजें डिजिटल प्लेटफॉर्म पे की गई है, इसलिए आप लोगों का ICT इसके अंदर इस्तेमाल होता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो सबसे इंपॉर्टेंट चार ऊपर चीजें लिखी है, ई पाठशाला, स्वयं, स्वयं प्रभा और निष्ठा, ये आपके एग्जाम में पूछी जाती है। एनपीटीएल क्या होता है ये आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है, किसका है। काला उत्सव क्या होता है आप लोगों का, ए आई सी ई टी के इनिशिएटिव्स, ICT मेला क्या होते हैं, nipun bharat, nipun bharat स्कीम के बारे में आप सभी लोगों ने सुना होगा, national institution for proficiency for in reading and understanding. Basically ये सारी की सारी चीजें जो है ये रीडिंग, अंडरस्टैंडिंग और न्यूमरेसी से रिलेटेड है। बेसिकली इस इनिशिएटिव के अंदर जो ग्रेड 3 तक के बच्चे हैं मिनिमम, उनको पढ़ना, लिखना और समझना आ जाना चाहिए। हमारे देश के जो छोटे बच्चे हैं ना, उनके ऊपर यहाँ पर बात की जा रही है। तो बेसिकली के ट्वेल्व, के ट्वेल्व का मतलब होता है किंडर गार्डन से लेकर ट्वेल्थ तक, इन सभी की एजुकेशन सिस्टम को कैसे हम या स्कूल सिस्टम को हम कैसे एडवांस कर सकते हैं, उनको कैसे क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, वो सारे इनिशिएटिव्स यहाँ पर लिए जाते हैं। तो ये सारे के सारे पोर्टल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इनका बेसिक बेसिक पढ़िए, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स याद रखिए, कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट्स है इसके वो आप लोग याद रखिए, तो ऑटोमेटिकली आप लोगों का सिलेबस कवर हो जाएगा।
इसके अलावा अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो ये एक पोर्टल हुआ जिसको हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा है। देखिए, अगर मैं दोबारा से वेबसाइट पे जाऊं तो मैं निष्ठा पे भी जा सकती हूँ और निष्ठा पे जाकर भी मैं सारी की सारी इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ सकती हूँ। निष्ठा की फुल फॉर्म सबसे पहली बात तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, national initiative for school heads and teachers holistic advancement. ठीक है, एक सेकेंड, पूरी चेयर नाच रही है। हाँ, तो ये तो आपका इंपॉर्टेंट हो गया। अब निष्ठा के बहुत सारे पार्ट्स हैं, बहुत सारे पार्ट्स, जैसे निष्ठा आया, फिर निष्ठा 1.0 आया, फिर 2.0 आया, बिल्कुल रोबोट की जैसे आया है ये, ठीक है। अक्षय कुमार कौन से मैं पता नहीं। आप लोगों का लेटेस्ट जो है वो 3.0 चल रहा है, जो आप लोगों के एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जा सकता है। तो एलिमेंट्री हुआ था, फेस टू फेस लेवल इसको बोलते हैं। फिर आप लोगों का एलिमेंट्री लेवल जिसमें ऑनलाइन एजुकेशन के ऊपर बात की गई थी। देन आया था सेकेंडरी लेवल, इससे आप लोगों की प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ चुका है। देन आया था आपका निष्ठा 3.0 जो कि nipun bharat ऑनलाइन के साथ में कनेक्टेड है, जो इसमें एफ एल एन का मतलब और कुछ नहीं है, फ्लुएंसी इन लैंग्वेज या रीडिंग और आप लोगों का न्यूमरेसी के अंदर है। Basic mathematics, basic reading skills और बेसिक, बेसिक साइंस जो है वो हर बच्चे को आना चाहिए। इसी से रिलेटेड आप लोगों का एक और प्रोजेक्ट है जो मोदी जी ने स्टार्ट किया है या मोदी जी के द्वारा इंडिया ने उसमें पार्टिसिपेट करना स्टार्ट किया है, दैट इज पीसा। आपने नाम सुना होगा इसका, पी आई एस ए। मैं फिलीपींस की करेंसी नहीं बता रही हूं, मैं आपको बता रही हूं programme for international student assessment, जिसमें साइंस, मैथ्स और रीडिंग स्किल्स, इन तीनों के अंदर बच्चे को मेजर किया जाता है कि बच्चा कहाँ स्टैंड करता है। तो इससे हमारे देश में स्पेशली रूरल इंडिया के अंदर किस तरीके से हमारी लिटरेसी कम, काम कर रही है, वो सारी चीजें यहाँ पर होती है। That is also related to what school education system. तो ये सारी चीजें हैं जो आप लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, वैसे जरूरत नहीं है, दो आपको मैं दे दूंगी लिंक, आप इन लिंक्स पे जाइएगा और इन पे आप लोग आराम से इसको रिवाइज कर सकते हो। बेसिक बेसिक चीजें पढ़नी है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बट एग्जाम में आप लोगों के इन सबसे क्वेश्चन आते हैं, इसमें कोई दोहराया नहीं है। एक चीज जो मैं आप लोगों को बता सकती हूँ यहाँ पर, जैसे ICT करिकुलम पे जब मैं क्लिक करने वाली हूँ ना, तो यहाँ पर क्लिक करके मेरे पास में एक ऐसा फॉर्म आने वाला है जिसमें मुझे बहुत सारी डिटेल्स मिलने वाली है। अब जैसे कि आप सब जानते हो कि जो आप लोगों का ICT है, that is information and communication technology का यूज जो एजुकेशन सिस्टम में आया है, उससे बहुत सारी चीजें हैं जो निकल के आई है। अगर डाउनलोड हो जाएगी तो बता देंगे भाई। हाँ देखिए ये चीज, चीज आप देख सकते हो यहाँ पर। अगर आप देखो एम आई एस हो गया, बेसिकली इंफॉर्मेशन सिस्टम के ऊपर कैसे काम किया जाता है, डेटा एनालिटिक्स हो गई, प्रोग्रामिंग हो गई, क्या-क्या एथिकल स्किल्स हैं, क्या-क्या ट्रबल शूटिंग्स हैं, ICT को इवैल्यूएशन में कैसे यूज किया जाता है, ये सारे के सारी चीजें, कोलैबोरेशन ऑफ ICT किस तरीके से किया जाता है, कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शंस का बेस्ट यूज क्या है, इस तरीके के जो सारे क्वेश्चंस बनते हैं ना वो यहीं से निकल के आए और बिल्कुल बेसिक है। अगर आप इनकी एक बार रीडिंग भी लगाओगे, अपना कॉमन सेंस यूज करोगे तो आपके आंसर सही होंगे ही होंगे। हाँ, बस अगर आपको इनके बारे में पता ही नहीं कि ये सारी चीजें चल रही है तो काम नहीं चलेगा। देखो एक होती है फॉरवर्ड अडेप्टेड टेक्नोलॉजीज, हमारा देश इसी के ऊपर चलता है। फॉरवर्ड अप्रोच या फिर अडेप्टिव अप्रोच का मतलब होता है कि ऐसा नहीं कि जब हम आगे बढ़ रहे हैं तो पीछे की चीजों को भूल जाएंगे।
ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो एडवांसमेंट हो रहा है, अडेप्टिव टेक्नोलॉजी के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। अडेप्टिव टेक्नोलॉजी का मतलब होता है कि कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए, फॉरवर्ड भी और बैकवर्ड भी। तो उन सभी टेक्नोलॉजीज पर हमारा देश काम करता है और इसी सारे एजुकेशन सिस्टम में भी एप्लीकेशंस होते हैं। तो ये सारी की सारी चीजें पढ़ सकते हो। देखो स्वयं, स्वयं प्रभा, ई पाठशाला, diksha, होपफुली इन पोर्टल्स के बारे में बेसिक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी लगी होगी। इन सभी पोर्टल्स को लेकर बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन आपको मिलती है स्कूल करिकुलम में किस तरीके से इंक्लूसिव और एक्सेसिबल एजुकेशन सिस्टम लेके आता है। तो ये सारे पोर्टल्स एक ही जगह पे आपको मिल जाएंगे। कहां पर? आपके करिकुलम, ICT करिकुलम वाले पेज पर। तो ई पाठशाला देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है। इसके अलावा बरखा जो कि यूडीएल बेस्ड एक रीडिंग सीरीज है फॉर ऑल, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ई पाठशाला इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी की ऑडियो बुक्स कहाँ पर मिलती है, ठीक है ना। इसके अलावा आप लोगों का भाषा संगम क्या है, मनोदर्पण, इसका बारे में भी आपने सुना होगा, ये क्या है। इंक्लूसिव टर्म बार बार हमारी एजुकेशन पॉलिसी के अंदर यूज किया जाता है। तीन एजुकेशन पॉलिसीज हमारी आई है, 68, 86 और 2020। तो 2020 के अंदर भी बहुत बारी इंक्लूसिव टर्म पढ़ा गया होगा आपने, और इंक्लूसिव को लेकर 2021 में सवाल भी बने हैं। जो एमएसओज बनते हैं ना, उसमें आप ऐसे ही एलिमिनेशन लगाओगे, इंक्लूसिव की एक्सक्लूसिव। तो हमारी सभी चीजें, जैसे मैंने बोला, adaptive technology, inclusive education system पे हम चल रहे हैं। diksha पोर्टल हो गया, infrastructure, infrastructure for knowledge sharing, स्वयं का हो गया आप लोगों का, स्वयं की भी अपनी फुल फॉर्म होती है, आप सब लोग जानते हैं। स्टडी वेब्स मैं नहीं बताऊंगी, आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। स्वयं और स्वयं प्रभा में क्या डिफरेंस है। स्वयं प्रभा के अंदर जब हम लोग सैटेलाइट की बात करते हैं तो जी सैट 15 यूज की गई है। साथ ही साथ पहले 32 डी टी एच चैनल से, डायरेक्ट टू होम चैनल से, अब जो है वो 34 चैनल्स हो गए। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलती जाएगी। निष्ठा पोर्टल किस तरीके से काम करता है, ऑगमेंटेड रियलिटी या वर्चुअल रियलिटी जैसे कॉन्सेप्ट जो है वो कहाँ से आए, किस तरीके से उनको यहाँ पर यूज किया जा रहा है, ये सारी की सारी चीजें आप लोगों को एक ही पेज पर यहाँ पर मिल जाने वाली। और ये सारी की सारी ओरिजिनल वेबसाइट से dot N I C dot in से पढ़ रहे हैं, तो एक चीज की गारंटी है, कोई मिस इन्फॉर्मेशन नहीं हो सकती यहाँ पर, कोई मिसलीडिंग नहीं हो सकती। किसी के भी नोट्स, किसी भी यूट्यूब वीडियो या किसी भी गूगल पे जब आप सर्च करते हो ना, उन सबसे बेटर है ऑफिशियल वेबसाइट से पढ़ो, कभी प्रॉब्लम नहीं होगी। एक दिन लगेगा आप लोगों को और आपका पूरा higher education में पोर्टल सिस्टम या ICT इन रिसर्च या ICT in higher education वाला पूरा टॉपिक एक दिन में आराम से कवर हो सकता है। आपके पास में काफी टाइम है, अगर आप करना चाहो तो आप ये सारे पोर्टल्स एक दिन में कवर कर सकते हो, नथिंग डिफिकल्ट। ये सारी चीजें यहाँ से हो गई। देखो रिसोर्स बताना मेरा काम है, याद करवाना भी मेरा काम है, तो होपफुली रिलेट कर पा रहे हो। फुल फॉर्म्स याद रखोगे तो अपने आप रिलेट कर पाओगे। अब आ जाता है हमारा higher education वाला। देखो एक तो मैंने आपको बताया स्कूल एजुकेशन सिस्टम पे चल रहे थे हम, अब स्कूल एजुकेशन के बियॉन्ड जो है, यानी कि के ट्वेल्व के बाद हमारा जो higher education सिस्टम है, उस higher education सिस्टम में कैसी चीजें हो रही है, क्या क्या इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स आ रहे हैं, तो आप लोग पेज देखिएगा। डायरेक्टली मैंने पेज खोला है जो आप लोगों की डायरेक्ट department of higher education है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर जो आता है, MOE government of India के अंदर, तो उसी का डायरेक्ट पेज है ICT इनिशिएटिव करके, वही पेज मैंने खोला है, आप लोग भी खोल लीजिएगा। और डायरेक्टली वैसे मैं इसी का लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी। तो higher education में जितने भी डिजिटल initiatives हैं, जैसे कि स्वयं, अब आप इस स्वयं पे क्लिक करोगे तो स्वयं का पेज खुल जाएगा, सारी चीजें आ जाएगी। रैदर देन आप लोग ये यहाँ पर पढ़ सकते हो कि स्वयं क्या है, स्वयं में कितने कोर्सेज चल रहे हैं, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज का ये स्कीम है। यहाँ पर स्वयं प्रभा के बारे में बताया कि किस तरीके से डीटीएच चैनल यानी डायरेक्ट टू होम चैनल ये आपको प्रोवाइड करता है। डिजिटल कंटेंट, जर्नल्स या फिर ई बुक्स के बारे में यहाँ पर बताया गया है। नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी क्या होती है, ठीक है, ई पीजी पाठशाला क्या है, ठीक है, शोध गंगा क्या है, देखो शोध गंगा, शोध सिंधु, ये सारी चीजें, शोध चक्र अब नया आ गया आप लोगों का, ये सब चीजों पर मैं एक और स्पेशल वीडियो बनाऊंगी, ऑल दो वो रिसर्च से रिलेटेड होगा, बट स्टिल ये सारे पोर्टल्स भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो शोध गंगा क्या है, सारे के सारे स्कॉलर्स हमारे देश के जितने भी हैं सबका क्या रखा है यहाँ पर, थीसिस लिखा हुआ है, आप आराम से पढ़ सकते हो। साथ ही साथ शोध सिंधु की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर ई जर्नल्स हैं जो आप लोगों को मिल जाएंगे, सारे ई रिसोर्सेज। इसके अलावा ई यंत्रा क्या है, तो इंजीनियरिंग को लेकर किस तरीके से हम लोग काम कर सकते हैं, because engineering और एजुकेशन इन दोनों को मिला के ही हमारी एजुकेशन टेक्नोलॉजी बनी है। या हम कह सकते हैं कि आपका जो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है साथ में अगर इसका फिजिक्स का डिपार्टमेंट हम लोग जोड़ दें तो इसी को मिला के आपके ICT बेस्ड एजुकेशन सिस्टम आया है, फिजिक्स के कॉन्सेप्ट और इंजीनियरिंग इन दोनों को साथ में मिला के। तो यहाँ पर ई यंत्रा भी यही काम करता है, जो कि एक आईआईटी का प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर ई यंत्रा ने आपको क्या बताया कि किस तरीके से आप इंजीनियरिंग को बेटर बना सकते हो। यंत्रा मतलब टूल होता है, तो टूल से रिलेटेड, तो आईआईटी बॉम्बे का ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इसके अलावा फॉसी हो गया, फ्री या फिर लिब्रे या फिर ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होता है ये मैंने आप लोगों को ICT में भी पढ़ाया है, तो यही चीज आप लोगों की देखिए यहाँ पर भी आ रही है। स्पोकन ट्यूटोरियल्स हो गया, वर्चुअल लैब्स नाम की चीज हो गई, ये सब आपके एग्जाम में पूछे गए। सामर्थ, सामर्थ पोर्टल के बारे में आप लोगों से एग्जाम में कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। सार्थक पोर्टल के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा है। ई विद्वान क्या है, I R I N S क्या है, Indian research information network system, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। शोध सिंधु ये जो है ये क्या है, देखो गंगा हो गया, शुद्धि हो गया, सिंधु हो गया, ये बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों के एग्जाम में पूछी जाती है। अब शुद्धि आप लोग भी समझते हो, शुद्धि मतलब होता है किसी चीज की के अंदर करेक्शन करना। तो बेसिकली आप जानते हैं हमारे देश के अंदर प्लैगरिज्म का बड़ा एक कॉन्सेप्ट आता है। प्लैगरिज्म मतलब होता है आप ये मान सकते हो कॉपी पेस्ट करके किसी के थीसिस में या आर्टिकल के अंदर किसी और का कॉपी पेस्ट करके मटेरियल लगा देना। तो उसे पकड़ने के लिए हम लोगों ने पोर्टल्स बनाए हुए हैं। तो ये वही है कि प्लैगरिज्म डिटेक्शन सॉफ्टवेयर हो गया। तो इन सब चीज़ों को लेकर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैसे आप इस पेज पे आके भी डायरेक्टली जा सकते हो। देखो आपको स्कूल एजुकेशन मिल जाएगा यहाँ पर, और साथ ही साथ आप लोगों को डिपार्टमेंट मिल जाएगा आप लोगों का higher education का भी। तो department of school education and higher education, तो बेसिकली दो पेज बनाओ, एक में स्कूल एजुकेशन सिस्टम, एक में higher education system. School education system के अंदर जो जो पोर्टल्स के नाम, एटलीस्ट अगर मैंने जो इस वीडियो के अंदर पोर्टल्स के नाम लिए ना, वो भी आप करके जाओगे तो आराम से आपका काम खत्म हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं होने वाली है। और higher education में भी ये सारे पोर्टल्स के ऊपर आप लोग पढ़ोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है।
Before I end this video I am going to discuss one more thing with you. वो बेसिकली मैंने आप लोगों को एक पोर्टल दिखाया था ना, हाँ, जब मैं आई थी आप लोगों की, तो मैंने फर्स्ट वाला पार्ट तो आप लोगों से डिस्कस कर लिया, ये हर कोई पढ़ता है। मैं आपको बताती हूँ एक बढ़िया बात, देखो ये बढ़िया बात ना आपके इतने काम आने वाली है। मैं आपको एक चीज बताती हूँ, ये है जनरल। ये जनरल किसने दिए? आपके एनसीईआरटी ने ही पब्लिश करी है ऑफकोर्स इनको। ICT का क्या यूज है आपके सिस्टम के अंदर या एजुकेशन सिस्टम के अंदर, इन सबको लेकर बहुत सारे पोर्टल्स आप पढ़ते हो, बट सभी के सभी पोर्टल्स अगर एक ही कॉपी पे मिल जाए तो कितना बढ़िया हो जाएगा। उसका सोर्स है ये जनरल। तो जो आप लोगों का C E, C I E T है, यानी कि central institute of educational technology है, इन्हों के वेबसाइट पर यहाँ पर आपके पास में जर्नल्स हैं। ये जो सारे के सारे जर्नल्स हैं वो पढ़ने की आपको कोई जरूरत नहीं है। आप लेटेस्ट वाला जर्नल पे जाइए, उसे डाउनलोड करिए और यहाँ पर इसकी रीडिंग लगाइए। अब इसमें भी सारा पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है, सारा का सारा बिल्कुल नहीं पढ़ना है। देखो आप इसका पेज ओपन करो, जैसे ही आप पेज ओपन करोगे तो बहुत सारी चीजें इसके बारे में बताएगा about the journal and everything. मैं आपको बोल रही हूँ कि आप तो कंटेंट वाले पेज पे आ जाओ। जैसे ही आप कंटेंट वाले पेज पे आओगे ना तो ऑटोमेटिकली आप लोगों को दिख जाएगा कि स्टेटस इंटीग्रेशन क्या है हमारे देश के अंदर, जो आप लोगों के यूज ऑफ ICT है, ये देख सकते हैं आप लोग, use of ICT in teaching learning processes in elementary level teaching education institution. ये ओडिशा को लेकर बनाया हुआ है, बट आप लोग इंडिया लेवल पर भी इस चीज को पढ़ सकते हो। तो लेवल फोर के ऊपर मैं आई हूँ और लेवल फोर में जनरल आर्टिकल के अंदर आप लोग एक पेज पढ़ सकते हो जिसका मतलब है ICT resources for teaching learning process. Page number two thirty nine पे हम लोग डायरेक्टली जा सकते हैं। इस पे आपने क्लिक किया, राइट, <clears throat> तो मैं टू थर्टी नाइन पे डायरेक्टली जाऊंगी, ठीक है जी। अब टू थर्टी नाइन पे डायरेक्टली आते ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर एक पेज ओपन हुआ है जिसमें सारी की सारी चीजें लिखी है कि ICT के जितने भी रिसोर्सेज हैं जो कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में काम आते हैं वो सारे के सारे यहाँ पर मिलेंगे। ई विद्वान से लेकर सार्थक, निष्ठा से लेकर nipun bharat, सारे के सारे इनिशिएटिव्स आपको इसी पूरे चैप्टर में मिल जाएंगे। तो आप इस चैप्टर की भी एक बार रीडिंग लगाते हो मिनिमम तो आपका काम आराम से कंप्लीट हो जाएगा। ये सारी चीजें हैं और जितने भी एमएसओज बनते हैं ना वो सारे एमएसओज यहीं से बनते हैं। अब ऑफिशियल हैंडबुक है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपके काम तो बहुत ज्यादा आने वाली है, बट रीडिंग में आपको लगेगा थोड़ा बोरिंग, तो बिल्कुल आपको बोर होने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये सारी चीजें आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ी हुई है। अगर आपने ICT पढ़ा हुआ है, अपन ने, अपन ने साथ में ICT पढ़ा है, तो आपने ये सारी चीजें पढ़ी हुई होंगी, क्योंकि सारी टेक्नोलॉजीज है जिनको लिखा है, बस नाम है पोर्टल के जो आपके लिए नए हो सकते हैं, जो आपके अलग हो सकते हैं। अब जैसे आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना डिटेल में पढ़ना चाहते हो। मेरे हिसाब से तो आपको जरूर इसकी एक बार रीडिंग लगानी चाहिए, आपके पास में आराम से समय है, एक दिन का समय देना है। बट हाँ, इससे पहले जो वीडियो में मैंने आपको चीजें बताई जहां से आपको पोर्टल्स मिल सकते हैं, जितने नाम लिए उतने भी पढ़ते हो तो सफिशिएंट है। जैसे कि अभी भी मैंने नाम आप लोगों के सामने लिए। इसके अलावा कुछ नए प्रोजेक्ट्स हैं जिस पर आपका जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट है वो काम ऑलरेडी कर रहा है, तो आप लोग इनको जरूर पढ़िए, ठीक है ना। तो आप लोग जब आओगे तो प्रोजेक्ट्स है, करंट प्रोजेक्ट्स पे आप जा सकते हो, पीएम evidhya पर क्या-क्या काम चल रहा है इसके बारे में आप पता लगा सकते हो, क्योंकि करंट प्रोजेक्ट्स आपको बिल्कुल करंट में आप ही बता सकते हो। आपके ऑनलाइन वेबसाइट पे ही सबसे ज़्यादा जल्दी आप लोगों का कंटेंट पब्लिश होता है, तो वही आप लोग पढ़ सकते हो। तो ये सारे portals, important information, important links hopefully आप लोगों के काम आएंगे। और एक दिन का काम है, नोट्स जल्दी से बना लीजिए, आपका बहुत फायदा यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है ना। कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स, कुछ इंपॉर्टेंट पोर्टल्स, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी आपने क्वेश्चंस में कवर करी होंगी। इसके अलावा कुछ नया रखता है तो उसे लिख लीजिए। इसी तरीके से आपके शॉर्ट नोट्स बनेंगे। Before I end this video, मैं एक चीज़ आप लोगों से पूछना चाहती हूँ। आप सभी लोगों ने सुना होगा मोदी जी का एक नया प्रोजेक्ट आया जिसका नाम है स्टार। नया तो नहीं है, मतलब स्टार प्रोजेक्ट के बारे में बड़ी बातें सुनी होगी आप लोगों ने। तो मैं आप लोगों से स्टार का फुल फॉर्म पूछ रही हूँ, तो देखते हैं कितने लोग हैं जो इसका फुल फॉर्म करेक्ट मुझे बताते हैं। तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि करेक्ट फुल फॉर्म इसका क्या है। फिलहाल के लिए आज इतना ही। होपफुली आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। रहा तो एक थम्स अप दे दीजिएगा। मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चों को लगता है कि सब चीज़ें क्यों ना हमको एक ही पेज पे मिल जाए, वीडियो में ही क्यों ना मिल जाए। कोशिश हमारी पूरी यही रहती है, बट एक चीज़ आप मान के चलिएगा कि क्योंकि मैंने क्लास की स्टार्टिंग में या बेसिकली इस चैनल की स्टार्टिंग में भी आपको ये चीज़ बोली थी that this is about improving the learning system of India. So मैं कभी भी रट्टाफिकेशन की तरफ नहीं जाऊंगी कि सब चीज़ें मैं ही आपको बनी बनाई दे दूँ। खुद से ट्राई करिए, मैं आपको बताऊंगी तो एक चीज़ बताऊंगी, आप जब खुद पढ़ोगे तो दस चीज़ें पढ़ोगे, तो इससे होपफुली आपको समझ में आएगा। जिन बच्चों को समझ में आना होगा उन तक ये बात पहुंच गई होगी। थोड़ा ट्राई करिए अपने एंड से भी, आपको आपसे बेहतर और कोई नहीं पढ़ा सकता। तो इसी थॉट प्रोसेस के साथ में करते हैं आज के वीडियो को एंड। अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके स्टार की फुल फॉर्म जरूर बताइएगा। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, जिसमें मैंने आप लोगों से सारे इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर्स और सबके इंपॉर्टेंट ओनर्स की बात करूंगी जो आप लोगों के एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं, जैसे कि उडेसिटी, कोर्सेरा, बाईजूस, unacademy, इन सबके ओनर्स के बारे में आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जो कि एडुटेक आपकी फर्म्स है, ed tech भी इनको बोला जाता है। डिजिटल एजुकेशन सिस्टम को हमारे देश में या ऑनलाइन एजुकेशन, ई लर्निंग को हमारे देश में पॉपुलराइज बनाने वाली जो जितनी भी ब्रांड्स हैं, इनके बारे में आप लोगों से डिस्कशन करूंगी। फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much, good luck and bye bye.